तो जो प्लेयर इंडिया के अगेंस्ट में पचास मार रहा था, विकेट ले रहा था, कैमरन ग्रीन, वो क्यों अगेंस्ट वेस्ट इंडीज लाइक इतना रिस्की पिक बन जाएगा कि टीम में भी नहीं रखना है। ऑस्ट्रेलिया का कौन सा बॉलर ऐसा रहने वाला है जो आज के लिए दो तीन विकेट बड़ी आराम से निकाल सकता है, और कौन से ऐसे वेस्ट इंडीज़ के प्लेयर्स रहेंगे जो आज आपको अपनी टीम में रखकर चलने और कैप्टन वाइस कैप्टन बनाने। तो सब चीज़ें इस वीडियो में मैं जो डिस्कस करने वाला हूँ। तो यार वीडियो को पूरा देखना, ठीक है, सबसे पहली बात मैं बोलता हूँ, क्योंकि आपको जो सब सवालों के जवाब है ना ये इसी वीडियो में आपको मिलने वाले पंद्रह से बीस मिनट के अंदर। तो वीडियो को बस आपको आखिर तक देखना है, तभी आप अपनी जो स्मॉल लीग ग्रैंड लीग की टीम है वो काफ़ी अच्छे तरीके से बना पाओगे। चलो चलते हैं वीडियो में। स्वागत है आप सबका TEAMS4WIN के यूट्यूब चैनल पर, एंड I hope like आप काफ़ी अच्छे होंगे। बाकी अगर आपको वीडियो पसंद आए तो यार लाइक ज़रूर करना, और चैनल अगर चैनल को अगर आपने अभी तक भी सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो फटाफट से चैनल को भी सब्सक्राइब कर लो, एंड जो बेल नोटिफिकेशन है उसको भी प्रेस करना ताकि आप जो कोई मैच की वीडियोज़ रहती है ना वो आप बिल्कुल भी मिस ना कर पाओ। एंड साथ ही साथ Telegram Channel आप ज्वाइन कर सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, क्योंकि बड़े मैचेस में हमेशा आपके लिए बड़े गिव अवेज आते हैं। तो गिव अवेज वगैरह, टीम्स वगैरह, अपडेट्स वगैरह सब आपको वहाँ देखने को मिलेंगे। तो फटाफट से जाके ज्वाइन जो है Telegram Channel कर लेना। बाकी बात करते हैं अपने मैच की। मैच की डेडलाइन है वो एक बज के चालीस मिनट पर रहने वाली, थोड़ा सा अनयूजुअल टाइम है तो ध्यान रखना, कहीं भूल मत जाना। बाकी Carrara Oval Queensland पर ये जो मैच है खेला जाएगा। यहाँ पर अगर देखा जाना तो नॉर्मली जो इंटरनेशनल मैचेस है वो उतने नहीं हुए हैं, ठीक है, बहुत ज़्यादा इंटरनेशनल नहीं है, एक ही मैच हुआ था तो मैंने फिर समझा कि भाई डोमेस्टिक लिखने चाहिए। अब एक मैच इंटरनेशनल हुआ है उससे क्या चीज़ें निकल कर आएंगी। तो बात करते हैं देखो डोमेस्टिक की। पंद्रह मैचेस हुए हैं, छः जीते बैटिंग फर्स्ट ने, नौ जीते बैटिंग सेकंड है। डेफिनेटली बैटिंग सेकंड करना एक ज़्यादा लाइक एक इजी टास्क रहता है इस ग्राउंड पर। एवरेज स्कोर की बात करूँ 155 के अराउंड है, मतलब जा सकता है। अगर ऑस्ट्रेलिया पहले बैटिंग करते हैं तो आप मान सकते हो कि 170 के आसपास जो है स्कोर बिल्कुल जा सकता है या उससे ऊपर भी हो सकता है। बात करते हैं स्कोरिंग पैटर्न की। 150 से नीचे सात बार स्कोर बना है, 150 टू 170 जो है सिक्स टाइम्स बना है, 170 टू 189 बना है वन टाइम, एंड 190 से ऊपर भी एक ही बार गया। मतलब नॉर्मली जो स्कोर बनता है इस ग्राउंड पर वो डेढ़ सौ से और 170 के आसपास नहीं बनता या उससे ऊपर अगर चला जाए तो। अभी देखते हैं पिछले लाइक तीन जो मैचेस हुए जो सबसे रिसेंट मैचेस है, क्योंकि अगर इससे पीछे हम जाएंगे लाइक थर्टीन ऑफ दिसंबर से पीछे जब हम जाते हैं तो फिर आपको वुमेन्स मैच देखने को मिलते हैं, फिर उससे पुराने काफ़ी ज़्यादा मैचेस हो जाते हैं। तो ज़्यादा पुराने मैचेस की अपन को लाइक टेंशन नहीं है, वो देखकर मैं बोलूँगा कुछ ज़्यादा निकलने वाला नहीं है। बट जो पिछले तीन मैचेस है ना, इससे आपको काफ़ी सारी चीज़ें पता लग जाएंगी। सिक्स्थ ऑफ जैन को मैच हुआ था Perth Scorchers versus Sydney Thunder के बीच में। पर्थ स्कॉर्चर्स ने मात्र 133 रन बनाए थे, जो कि बड़ी इजीली लाइक टारगेट जो चेज हो गया था सिर्फ सत्रह ओवर में। पेसर स्पिनर्स की बात करोगे तो आप ओवरऑल ना फर्स्ट इनिंग देखो चाहे सेकंड इनिंग देखो, आपको जो विकेट्स है वो लाइक पेसर्स के ही इधर से देखने को मिलते हैं। दस विकेट पेसर्स के, एक विकेट है सिर्फ जो स्पिनर ने पिक किया है। वहीं पर चार जनवरी 2022 को जो मैच हुआ था पर्थ स्कॉर्चर्स का ही था ये भी against Sydney Sixers. Perth Scorchers ने मैंने 143, बट इन्होंने इस मैच में काफ़ी अच्छी बॉलिंग की और जो लाइक टारगेट था ना वो डिफेंड कर लिया। बीस ओवर में 133 रन ने दिए सिक्सर्स से। विकेट्स की बात करूँ तो आप भाई इधर तो देखोगे फर्स्ट इनिंग हो चाहे सेकंड इनिंग हो, स्पिनर्स का एक भी विकेट नहीं है। जो टोटल 16 विकेट गिरे हैं ना वो सब के सब विकेट पेसर्स निकाले। उससे पहले वाले मैच पर आते हैं, थर्टीन ऑफ दिसंबर को जो मैच हुआ था Melbourne Renegades versus Brisbane Heat के बीच में।
मेलबर्न रेनेगेड्स ने बनाया 140 जो कि बड़ी इजीली लाइक टारगेट चेज करता था। ब्रिस्बेन हीट ने 141 बना दिए थे। पेसर स्पिनर्स की बात करूँ, पहली इनिंग पेसर्स पूरे विकेट ले गए, स्पिनर्स का मिलो सिर्फ एक। एंड सेकंड इनिंग में दो विकेट पेसर्स, तीन विकेट स्पिनर। ये ना छः सात मैचेस में एक मैच निकल कर आता है जिसमें कि स्पिनर्स ने विकेट निकाले। अदरवाइज अगर हम इससे पिछले जो मैचेस की बात करूँ ना, चाहे फिर मैं वुमेन्स वाले मैचेस भी देखता हूँ, तो उसमें भी जो विकेट्स हैं ना वो भाई पेसर्स ने ही निकाले हुए हैं इस ग्राउंड पर। तो मतलब ये विकेट जो है एक पेसर डोमिनेट हो सकती है। स्पिनर्स लेने हैं बट बहुत ज़्यादा नहीं रखकर चलना है, बहुत ज़्यादा भरोसा मत दिखाना स्पिनर्स के ऊपर, ठीक है। बाकी अब आते हैं अपने नेक्स्ट कि तीन मैचेस में विकेट्स कैसे थे वो आप देख ही लोगे भाई। स्पिनर्स के तीन मैच में सिर्फ पाँच विकेट्स है और पेसर्स के इधर थर्टी थ्री विकेट देखने को मिलते हैं। पेसर्स दोनों इनिंग में अच्छे होते हैं बट फर्स्ट इनिंग में थोड़े से ज़्यादा विकेट्स हैं और स्पिनर्स को तो विकेट मिल जाए मैं बोलूँगा वही बहुत बड़ी बात हो जाती है। उसके बाद में आता है आज के लिए लाइक जो ऑस्ट्रेलिया की तरफ से प्लेइंग इलेवन रह सकता है। सबसे पहले न्यूज़ की बात करता हूँ। न्यूज़ कुछ ऐसी है कि मार्कस स्टोइनिस जो है वो बताया जा रहा है कि भाई अनअवेलेबल है बट कोई कंफर्म न्यूज़ नहीं है। लाइक कहीं ऐसा है कि खेलेंगे, कहीं ऐसा नहीं खेलेंगे, तो मैं ये मानकर चल रहा हूँ अभी के लिए कि नहीं खेलने वाले। और अगर नहीं खेलते तो आपको फिर यहाँ से कैमरन ग्रीन देखने को मिल जाएंगे। अदरवाइज आपको जो इस जगह पर ना मार्कस स्टोइनिस देखने को मिल सकता है। अब कैमरन ग्रीन को मैंने इतने नीचे क्यों लिखा हुआ है, आप बोलोगे भाई इंडिया जब खेले थे तो ओपनिंग कर रहा था, मार भी रहा था, क्यों? क्योंकि यहाँ पर अब जो डेविड वार्नर वापसी कर चुके हैं और डेविड वार्नर का ओपनिंग स्पॉट है, ओपनिंग स्पॉट है सॉरी, वो तो कहीं जाने वाला नहीं है। तो definitely Warner and Aaron Finch यहाँ से ओपन करेंगे। वार्नर का वही बहुत ज़बरदस्त रिकॉर्ड है, आगे बताऊंगा आपको, तो डेफिनेटली पिक करने लायक प्लेयर है। एरन फिंच का देखेंगे आगे, उसके बाद में स्टीवन स्मिथ है, ग्लेन मैक्सवेल है, मिचेल मार्श एंड then यहाँ पर कैमरन ग्रीन या फिर मार्कस स्टोइनिस कोई एक देखने को मिलेगा। जहाँ तक है मार्कस स्टोइनिस इंजर्ड है तो ग्रीन ही आपको खेलते हुए दिख जाएंगे। उसके बाद में इधर से Matthew Wade, Pat Cummins, Mitchell Starc, Josh Hazlewood and then Adam Zampa. तो जैसा कि ऑस्ट्रेलिया पहले भी खेली थी इंडिया के अगेंस्ट में भी चार बॉलर्स के साथ में, मेन चार bowlers Pat Cummins, Mitchell Starc, Josh Hazlewood और इधर से एडम जैम्पा। तो ये तो हो जाएंगे इनके चार बॉलर। जो पांचवा बॉलर है ना वो इनके पास में एज अ मैक्सवेल रहेगा, मार्श रहेगा, कैमरन ग्रीन रहेगा, ठीक है। तो ये इनके पास में बॉलिंग ऑप्शंस है। अब स्पिन उतनी नहीं हो रही है, छोटा ग्राउंड है, तो इस वजह से हो सकता है कि मार्श ग्रीन पूरे ओवर करा जाए, ठीक है। मतलब इन दोनों में से कोई एक जो है पूरे ओवर डाल के जाएगा और उसमें भी सबसे ज़्यादा चांस किसके बनते हैं, आई थिंक कैमरन ग्रीन के, क्योंकि मार्श अभी जो है इंजरी से वापस आए हैं तो इस वजह से हो सकता है कि पूरे ओवर वो ना डाले। बाकी अब आते हैं अपने वेस्ट इंडीज़ के ऊपर। तो वेस्ट इंडीज़ की प्लेइंग इलेवन में काफ़ी लाइक मैं बोलूँगा बड़ी बड़ी दिक्कतें हैं इधर से कि क्या कुछ इनकी प्लेइंग इलेवन रहने वाली है, थोड़ी अनएक्सपेक्टेड भी हो सकती है इनकी प्लेइंग इलेवन जब आएगी। तो इधर से ब्रैंडन किंग और काइल मेयर्स ओपन कर सकते हैं। इनके पास में जॉनसन चार्ल्स एक ऑप्शन है, but I don't think so कि खिलाने वाले, काफ़ी टाइम बाद चार्ल्स जो है टीम में वापसी कर रहे हैं। उसके बाद में तीन पर एविन लुइस एंड then इधर से Nicholas Pooran, Rovman Powell, Raymon Reifer, Jason Holder, Odean Smith, Alzarri Joseph, Obed McCoy and then यहाँ से अकील हुसैन। तो ये कुछ रह सकती है वेस्ट इंडीज़ की तरफ से जो प्लेइंग इलेवन है। अब आपको बेंच प्लेयर के साथ में दिखा देता हूँ क्या चेंजेस हो सकते हैं टीम में।
ठीक है, इनमें से आपको कौन से प्लेयर लेने हैं कौन से नहीं लेने वो आगे डिस्कस करेंगे, बट उससे पहले एक बार आपको बेंच प्लेयर्स भी दिखा देता हूँ मैं। देखो बेंच प्लेयर्स में इनके पास में जोश इंग्लिस है, ऑस्ट्रेलिया के ऑस्ट्रेलिया के पास में आई डोंट थिंक सो कहीं भी जगह बनती है जोश इंग्लिस की अभी के लिए। टिम डेविड है, हाँ ये हो सकता है कि अगर लाइक ये एक एक्स्ट्रा ऑलराउंडर नहीं खिलाते लाइक कैमरन ग्रीन वगैरह, तो टिम डेविड को ज़रूर मौका दे सकते हैं टीम में। उसके बाद में इधर से डैनियल सैम्स है एंड देन आपको सीन एबट जो है वो देखने को मिल जाते हैं। एंड देन हमारे पास में वेस्ट इंडीज़ की तरफ से जॉनसन चार्ल्स है। अब देखते हैं खिलाते हैं कि नहीं, थोड़ा सा लाइक मैं बोलूँगा कि फिफ्टी फिफ्टी चांस है चार्ल्स का, but I don't think so खिलाना चाहिए। काफ़ी बाद टाइम लाइक टीम में वापसी कर रहे हैं और अभी प्लेयर्स है, कोई ऐसा नहीं है कि बुरा परफॉर्मेंस अभी किसी ने दिखाया उस सीरीज़ की शुरुआत ही है। शमारा ब्रूक्स का ऐसा ही कि देखो हेटमायर जो था उसने की अपनी फ़्लाइट मिस, पता है काफ़ी सारे लोग बोल रहे थे कि फ़्लाइट मिस की है, इतनी छोटी सी गलती के लिए टीम से बाहर कर दिया। तो क्रिकेट में डिसिप्लिन ही सब कुछ होता है, तो इसी वजह से शायद लाइक हेटमायर को स्कोर से बाहर किया गया। शमारा ब्रूक्स को एज अ रिप्लेसमेंट नेम किया है, बट ब्रूक्स का जो अवेलेबिलिटी है वो कंफर्म नहीं है कि है अवेलेबल या नहीं है। अगर होते हैं अवेलेबल तो एविन लुइस की जगह पर आपको ब्रूक्स खेलते हुए दिख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद में इधर से शेल्डन कोटरेल है एंड then यानिक कराया है, तो ये कुछ इनके लाइक बेंच प्लेयर्स रहने वाले हैं। बात करते हैं इस वेन्यू की, जैसे मैंने आपको बताया कि इस वेन्यू पर ना सिर्फ एक मैच खेला गया है अब तक इंटरनेशनल, जो खेला था ऑस्ट्रेलिया ने, और वो उस मैच को भी हार गए थे। और वेस्ट इंडीज़ इस ग्राउंड पर लाइक अपना पहला ही मैच खेलेगी। ऑस्ट्रेलिया का जो सबसे एक था ना जो मैच वो हारे थे वो था अगेंस्ट साउथ अफ्रीका। साउथ अफ्रीका ने बना दिया था इधर से 108 रन, ठीक है, 108 जिसमें 10 ओवर में वो मैच ही 10 ओवर का हुआ था टोटल। ऑस्ट्रेलिया ने बनाए 87 for the loss of 7 wickets, वो भी 10 ओवर में हार गए। मैक्सवेल ने बनाए 38 विकेट जो था वो एक ही विकेट निकाला था मैक्सवेल ने एंड दो ओवर्स में। बाकी जो बॉलर्स थे वो भी स्कोर में नहीं है। तो ये तो कुछ है। बाकी वेन्यू लीडर्स आपके लिए ज़रूर निकल कर आ जाते हैं, चाहे ऑस्ट्रेलिया ने एक मैच खेला है, बट हाँ वेन्यू लीडर्स तो आपके लिए निकल कर आ ही सकते हैं। उसमें कौन कौन है, तो उसमें सबसे ऊपर नाम आता है मैक्सवेल का। छः इनिंग में 276 और एवरेज अगर आप देखोगे तो भाई बहुत ज़बरदस्त है, 69 का एवरेज है इधर से। तो डेफिनेटली मैक्सवेल आपके लिए इस मैच में as a batting like batting के साथ में बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त एक पिक हो सकते हैं। और उसके बाद में निकोलस पूरन ने दो मैच में 81 इन्होंने भी बनाए हैं, 40.50 का इनका एवरेज है। उसके अलावा एस्टन एगार है जो तीन मैच में 65 एंड इनको काट सकते हो क्योंकि स्कोर में नहीं है। उसके बाद में एरन फिंच तीन मैच में 64 एंड 21.33 का जो है यहाँ से एवरेज आपको देखने को मिल जाता है। तो ये तो कुछ हमारे लाइक जो तीन है जो वेन्यू लीडर्स निकल कर आ जाता है। फिंच का देखा जाए तो उतना कुछ खास नहीं है फिंच का, बट हाँ मैक्सवेल एंड पूरन डेफिनेटली एक वॉच आउट प्लेयर आपके लिए वेन्यू के लाइक हिसाब से ना रह सकते हैं। बात की जाए बॉलिंग की कि बॉलिंग में कौन कौन निकल कर आता है। बॉलिंग में सबसे ऊपर नाम आता है जैम्पा का। इस पिच पर स्पिन उतनी नहीं है बट स्टिल जैम्पा ठीक ठाक परफॉर्मेंस यहाँ पर दिखाते हैं। पांच मैच में नौ विकेट्स हैं इनके नाम। बॉलिंग स्ट्राइक रेट और जो बॉलिंग एवरेज है ना वो भी काफ़ी ज़्यादा ज़बरदस्त है इनका। बात की जाए इधर से डैनियल सैम्स की तीन मैच में तीन विकेट है।
मैक्सवेल ने बैटिंग से तो अच्छा किया बट बॉलिंग से मैक्सवेल का लाइक इधर थोड़ा खाता खराब है। पाँच मैच में तीन विकेट है, एवरेज काफ़ी ज़्यादा है क्योंकि भाई छोटा ग्राउंड है तो रन काफ़ी बढ़ जाते हैं। मैक्सवेल जब भी बॉलिंग कराना आता है बट बॉलिंग स्ट्राइक रेट काफ़ी ठीक है, मतलब कम बॉल डालकर विकेट देते हैं बट रन खाते हैं, ठीक है। तो ये कुछ है आज के लिए हमारे लाइक बॉलिंग बॉलिंग लीडर्स में and venue leaders bowling section से, जिसमें आपके लिए लाइक निकल कर आ चुके हैं। एक तो एडम ज़ैम्पा, बैटिंग से देखा जाए तो मैक्सवेल एंड पूरन, तो ये प्लेयर अपने वेन्यू के हिसाब से आप जरूर शॉर्टलिस्ट करके रख सकते हैं। देखो बात करते हैं इधर से हेड टू हेड के, तो सत्रह मैचेस हो चुके हैं, बट हाँ ये डेफिनेटली आपको एक्सपेक्ट नहीं होगा कि भाई वेस्ट इंडीज़ ने ना ज़्यादा मैचेस जीते ऑस्ट्रेलिया से इन टी ट्वेंटीज़। सत्रह मैचेस में से दस जीते वेस्ट इंडीज़ ने और सात जीते हैं मात्र इधर से ऑस्ट्रेलिया ने। कोई भी ऐसा मैच नहीं है जो नो रिजल्ट अबेंडन रहा हो, बट हाँ यहाँ पर हो सकता है कि ऑस्ट्रेलिया की जो बैटिंग है वो काफ़ी ज़्यादा मजबूत है, बॉलिंग में थोड़ा बहुत इधर उधर हो सकते हैं। वहीं पर अगर बात की जाए वेस्ट इंडीज़ की बॉलिंग की तो उनकी बॉलिंग ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, बैटिंग में वो थोड़ा सा झोल मार सकते हैं। तो ये कुछ है आज के इनकी वीकनेस और स्ट्रेंथ। एक भाई ने बोला था कि बता दिया करो भाई क्या है इनकी स्ट्रेंथ, तो देखो, और अगर विनिंग परसेंटेज की बात की जाए तो डेफिनेटली एक जो थोड़ा बैलेंस निकल कर आता है ना टीम में, वो ऑस्ट्रेलिया की तरफ जाता है, तो विन करने के चांसेस उनके ज़्यादा बनेंगे। बाकी बात करते हैं अपने हेड टू हेड लीडर्स में कि भाई वेन्यू तो देख लिया, हेड टू हेड में कौन कौन से प्लेयर्स निकल कर आते हैं। हेड टू हेड में सबसे ऊपर नाम आता है वार्नर का, दस मैच में 400 रन है, 44.44 का इनका एवरेज है, 89 नोट आउट इनका हाईएस्ट है। उसके बाद में आ जाते हैं इधर से मिचेल मार्श, जो कि छः इनिंग में 272 एंड 45.33 का इनका एवरेज रहता है। तो वार्नर एंड मार्श आपके लिए हेड टू हेड से शॉर्ट लिस्ट प्लेयर हो चुके हैं। उधर इसके बाद में फिंच आते हैं, इनका लाइक ना तो वेन्यू पर ना ही हेड टू हेड में कुछ ज़्यादा खास है। आठ मैचेस में एक सौ छप्पन रन बनाए जिसमें 53 इनका हाईएस्ट रहा है, 19.50 का एवरेज है। तो फिंच को तो लाइक मैं बोल सकता हूँ कि हटाने का रीज़न आपके पास में है इधर से, और हो सकता है कि जल्दी आउट भी कर दे लाइक ओबेड मैकोई वगैरह, शुरुआती ओवर्स में लाइक निकाल दे फिंच को, तो डेफिनेटली चांस बनेंगे। बाकी ग्रैंड लीग में आप कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई कर सकते हो फिंच को। इंडिया के अगेंस्ट में थोड़ा बहुत एक धीरे धीरे फॉर्म में आते हुए जरूर दिखे थे, जैसे उनकी खराब फॉर्म चल रही थी, but as a small league के लिए उतना सजेस्ट नहीं करूँगा मैं। बाकी उसके अलावा जॉनसन चार्ल्स है, पाँच मैच में one forty four, twenty eight point eight zero last match जो इन्होंने खेला था अगेंस्ट ऑस्ट्रेलिया वो आई थिंक 2016 में खेला था। एंड उसके बाद में एविन लुइस है, चार मैच में one thirty nine and thirty four point seven five का एवरेज है। तो ये भी एक थोड़े बहुत आपके लिए ना डिसेंट पिक इधर से बन सकता है अगर आप पिक करना चाह रहे हो तो। तो ये तो हमारे कुछ लाइक हेड टू हेड के लीडर्स निकल कर आते हैं। बॉलिंग सेक्शन से देखते हैं तो बॉलिंग सेक्शन में सबसे ऊपर नाम किसका आता है, वो है हेजलवुड का। हेजलवुड छः मैचेस में नौ विकेट्स निकाल चुके हैं, एवरेज है थोड़ा बीस के ऊपर, पर स्ट्राइक रेट जो है थोड़ा कंट्रोल में 15.30। एंड उसके बाद में मिचेल मार्श है। मिचेल मार्श आपको एकदम ऑलराउंड परफॉर्मेंस के साथ में देखने को मिलता है। देखो बैटिंग से भी बढ़िया कर रहे हैं एंड यहाँ से अगर बॉलिंग की बात की जाए तो वहाँ से भी विकेट निकाल रहे हैं। छः मैचेस में आठ विकेट, एवरेज भी काफ़ी कम और स्ट्राइक रेट देखोगे तो भी काफ़ी कम है, तो मतलब रन भी नहीं खाते उतने।
डेफिनेटली मार्श एक अच्छे पिक रहेंगे, सिर्फ इतना डाउट है मेरे को कि भाई मार्श पूरी बॉलिंग कराएगा कि नहीं, ओवर तो डालेगा डेफिनेटली बट पूरी बॉलिंग कराने वाले कि नहीं, ये एक टेंशन इधर से इनकी तरफ से रहने वाली है। बाकी इधर से मिचेल स्टार्क है, आठ इनिंग में आठ विकेट। मिचेल स्टार्क को अगेंस्ट वेस्ट इंडीज भाई बहुत मार पड़ती है, मारनी पड़ती है, बहुत सुताई होती है। थर्टी सिक्स का एवरेज है और ट्वेंटी फोर का इधर से स्ट्राइक रेट है। बाकी उसके बाद में ओबेड मैकोय दो मैच में पाँच विकेट ये निकाल चुके हैं अगेंस्ट ऑस्ट्रेलिया। उसके बाद में शेल्डन कोटरेल है, चार इनिंग में पाँच विकेट्स के साथ में, डेफिनेटली एक आपके लिए एक अच्छा पिक बनेगा। हेजलवुड एंड ओबेड मैकोय अपनी अपनी टीम से एक कैप्टन वाइस कैप्टन है आपकी ग्रैंड लीग टीम के, ठीक है। ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई करना और एक मार्श को भी अपना as a captain vice captain grand league में या स्मॉल लीग में जैसे भी आप देना चाहो या मिनी ग्रैंड लीग टीम में, ये आपके ग्रैंड लीग के कैप्टन होने चाहिए। आप किसी और के साथ जाओ या मत जाओ। अब आ जाते हैं आज के प्लेयर बैटल के ऊपर। एक तो देखो प्लेयर बैटल है नहीं आज के मैच में, सिर्फ इधर से मैथ्यू वेड का है। Matthew Wade against Obed McCoy चार बॉल में दो रन बनाकर दो बार आउट हो चुका है। उसके बाद में इधर से टिम डेविड है जो अगेंस्ट ओडियन स्मिथ चौदह बॉल में दो बार आउट हो चुके हैं। एंड then आता है एविन लुइस जो कि अगेंस्ट स्पिनर एडम जैम्पा ग्यारह बॉल में जो है अपनी विकेट दो बार दे चुके हैं। तो ये हमारे कुछ प्लेयर बैटल्स आज के लिए निकल कर आ जाते हैं। अब आगे बढ़ने से पहले आपसे एक गिव अवे का क्वेश्चन हो जाए कि गिव अवे का क्वेश्चन आज के लिए क्या रहने वाला है। तो आज के लिए गिव अवे का क्वेश्चन सिर्फ इतना है कि Nicholas Pooran and Aaron Finch जो दोनों टीम के कप्तान रहेंगे वो कितने रन मिलकर बनाने वाले हैं। आपको उनका टोटल स्कोर बताना है दोनों ही प्लेयर्स का, ठीक है, मिलाकर कि Aaron Finch and Nicholas Pooran total कितना स्कोर बनेगा दोनों की तरफ से, ठीक है। तो आपको वो कमेंट सेक्शन में फटाफट से कमेंट करके बताना है। बाकी आपको मल्टीपल कमेंट्स नहीं करने हैं, अदरवाइज आप डिस्क्वालीफाई हो जाओगे। एंड आपको जब तक मैं विनर डिक्लेयर नहीं करता हूँ आपको तब तक आपका कमेंट जो है वो एडिट नहीं करना है। और विनर कहाँ डिक्लेयर होंगे? विनर डिक्लेयर होंगे इंस्टाग्राम पर, at the rate team Soren Instagram का यूजर नेम है, तो जाके आप वहाँ पर जो है फॉलो कर सकते हो। एंड स्टोरीज में आपको विनर देखने को मिल जाएंगे मैच खत्म होने के बाद में, तो वहाँ पर देखना ज़रूर। अब आ जाते हैं अपने वापस से लाइक अपने मैच के ऊपर, क्या कुछ कहानी है आज की, तो इधर से देखते हैं नेक्स्ट निकल कर कि कैप्टन वाइस कैप्टन ऑप्शंस कौन से निकल कर आ जाते हैं। देखो सबसे पहला हेजलवुड का उनका बॉलिंग परफॉर्मेंस की वजह से, और ये पिच जहाँ तक इतना ज़्यादा जब लाइक पेसर्स को सपोर्ट करती है तो हेजलवुड डेफिनेटली आपके लिए ना एक अच्छे कैप्टन वाइस कैप्टन मटेरियल बनते हैं, आप जब अगर इनको ट्राई करना चाह रहे हो तो। उसके बाद में मैक्सवेल का भी लाइक जो परफॉर्मेंस है बॉलिंग से तो उतना नहीं, बट हाँ बैटिंग से डेफिनेटली एक अगर आप ट्राई करना चाहो तो इनको as a captain vice captain अपना दे सकते हो। अपनी स्मॉल लीग टीम में भी ट्राई कर सकते हो, ग्रैंड लीग में भी। एंड ये ना स्मॉल लीग के ये कैप्टन वाइस कैप्टन तो कर लेना, ग्रैंड लीग में आप जा सकते हो। बाकी एक है हमारे पास में evergreen captain vice captain Warner and then Jason Holder. West Indies के प्लेयर्स के ऊपर उतना भरोसा नहीं रहेगा अभी के लिए कैप्टन वाइस कैप्टन आने का, तो मोस्टली ऑस्ट्रेलिया के साथ में ही जाना तो ज़्यादा बेहतर होगा। अब आते हैं निकल कर नेक्स्ट हम अपने टीम के ऊपर कि आज की जो टीम है वो क्या कुछ आपके लिए रह सकती है। तो टीम की तरफ हम जाए तो हमारे पास में विकेट कीपर सेक्शन में इधर से निकोलस पूरन है। बैटिंग सेक्शन में मैंने लुइस को लिया है। अब आप ये लुइस वाली जो जगह है ना, यहाँ पर आप कोई ऑस्ट्रेलिया का बैट्समैन भी प्रेफर कर सकते हो, लाइक आप एरन फिंच के साथ में जा सकते हो अगर आप जाना चाहो तो, ठीक है। बाकी उसके अलावा मेरे पास में ब्रेंडन किंग है, डेविड वार्नर है, मिचेल मार्श है, मैक्सवेल है, होल्डर है एंड यहाँ से मैंने जो है काइल मेयर्स को पिक किया है। उसके बाद में हेजलवुड है, मिचेल स्टार्क है, ओबेड मैकोय है। आप मिचेल स्टार्क की जगह पर एडम जैम्पा के साथ में जा सकते हो, ठीक है। ये एक आपके पास में अच्छी चॉइस है अगर आप स्टार्क की जगह पर एडम जैम्पा के साथ में जाना चाहो तो। बाकी team captain vice captain, captain हमारे वार्नर एंड वाइस कैप्टन है हेजलवुड। मैं हेजलवुड को डेफिनेटली वाइस कैप्टन ट्राई करूंगा अगर ऑस्ट्रेलिया फर्स्ट बॉलिंग करती है तो। अगर सेकंड बॉलिंग करती है ऑस्ट्रेलिया तो उस केस में हो सकता है मार्श या फिर मैक्सवेल काफ़ी अच्छे ऑप्शन बन जाए, ठीक है। तो ये कुछ आज के लिए टीम रह सकते हैं सारी चीज़ें। बाकी अगर आपको वीडियो पसंद आए तो यार वीडियो को लाइक ज़रूर करना, चैनल को सब्सक्राइब अगर आपने अभी तक भी नहीं किया होता यार फटाफट से यार चैनल को सब्सक्राइब कर लो। तुम सब्सक्राइब करते हो भाई को मोटिवेशन मिलता है आगे वीडियोस बनाने का, और ऐसे ही आप भी विन करते रहोगे जब तक वीडियो चलते रहेगी, जब तक ये एनालिसिस चलता रहेगा, आप भी ऐसे ही पैसे छापते रहोगे, विनिंग करते रहोगे। तो सब्सक्राइब करना जरूरी है, फटाफट से कर लो, बेल नोटिफिकेशन भी प्रेस कर लेना ताकि आगे जो आने वाली वीडियोज़ है वो आप बिल्कुल भी मिस ना कर पाओ। एंड साथ ही साथ Telegram Channel भी जरूर ज्वाइन करना, जिनका लिंक है डिस्क्रिप्शन में। टीम्स, अपडेट्स, गिवअवे सब चीज़ें हैं आपके लिए, तो फटाफट से जाके ज्वाइन करो। बाकी ऑल द बेस्ट इस मैच के लिए, मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही ज़्यादा जल्द।